nta और neet का ये जो बवाल है ये दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। बहुत सारी एग्जाम्स तक ये बात चली गई है और अब यहाँ पर ना काफी सारे बच्चे इन्वॉल्व हो चुके हैं और हर चीज के लिए दिन भर कहीं ना कहीं नई नई अपडेट्स निकल करके आती हैं। तो मैं नहीं चाहता आपके लिए भैया आपका टाइम वेस्ट हो और आप इन सभी चीजों में दिन भर लगे रहें। तो मैं एक ही वीडियो बना करके आपको सारी अपडेट दे देता हूं कि कैसे बिहार में 100 बच्चे ऐसे मिले जिनके पास NEET UG का पेपर ऑलरेडी था, या फिर भैया कल किस तरह से कितने कम बच्चे ही अपेयर हुए। 1563 ग्रेस मार्क्स वाले बच्चों में से आधे बच्चे ही एग्जाम देने अपेयर हुए। कैसे सीबीआई जांच करी, सीबीआई की टीम में कौन-कौन है, एग्जाम कैंसिलेशन के कारण क्या थे, जितनी भी सारी अपडेट्स अभी तक आई हैं वो सारी इस वीडियो में कवर हो जाएगी। हेलो गाइस, मेरा नाम है anupam upadhyay, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Unacademy NEET के इस चैनल पर। सबसे बड़ी एक बात यह भी है कि nta की वेबसाइट हैक करने का जो आरोप था कि nta की जो वेबसाइट है वही हैक थी, वहीं से पेपर लीक हो रहे थे या वहीं से सब कुछ हो रहा था, क्या ये वाली बात में कितना सच है, इस चीज के बारे में भी हम बात करेंगे। ठीक है, सबसे पहले शुरू करते हैं भैया कल का जो हमारा मेजर पेपर था neet 2024 का री neet हुआ था ग्रेस मार्क्स वाले बच्चों के लिए, तो उसमें से सिर्फ भैया 50% बच्चे ही, सिर्फ 50% बच्चे ही देने पहुंचे। कई सारे सेंटर्स थे जैसे चंडीगढ़ था, छत्तीसगढ़ था, गुजरात, हरियाणा, मेघालय, सब जगह अलग-अलग तरह से बच्चों के री neet का एग्जाम कराया गया। उसमें से सिर्फ 50% बच्चे, मतलब आप समझिए, देने पहुंचे। लगभग ऑलमोस्ट 750 बच्चे गायब थे सेंटर से। अब इस चीज का कारण क्या हो सकता है आप कमेंट करके बता दीजिए, आप और हम थोड़ा-थोड़ा शायद जानते ही हैं। इसके अलावा अगर हम अगली चीज की बात करें तो एक बहुत बड़ी खबर आज ही की सुबह दैनिक भास्कर के पेपर में छपी है। इस चीज के बारे में बेटा अभी तक कोई आ, बहुत बड़ा आ, सुप्रीम कोर्ट या किसी और कोर्ट ने इस चीज को ऑब्वियसली नहीं बोला है, लेकिन बिहार और झारखंड पुलिस जिसको सुप्रीम कोर्ट और मिनिस्ट्री दोनों जिनसे बात कर रही है, उन्होंने ये बात का बेटा खुलासा करा है कि 100 छात्रों को परीक्षा के पहले ही मिल गया था पर्चा, मतलब पेपर जो है 100 स्टूडेंट्स को, किसका भैया, neet का। ये कौन है, ईओयू ने ये वाली खबर छपाई है, जो कि काफी बड़ी खबर है। अब इस चीज की कोई पुख्ती जानकारी वैसे तो पेपर में छपी है, आज ही के पेपर में ये बात छपी है, लेकिन इस चीज की कोई ऐसी पुख्ता जानकारी अभी तक नहीं है कि कौन है ये 100 लोग, या ये सब चीज सारी की सारी जाकर के सुप्रीम कोर्ट में सबमिट होगी, क्योंकि ईओयू वही है, इकोनॉमिक ऑफेंस यूनिट वही यूनिट है जिसको सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि हमें सबूत दिखाई, और जिससे मिनिस्ट्री भी बात कर रही है, ये पहले भी मिनिस्ट्री ने बोल दिया है स्टेटमेंट से। तो ईओयू का कोई भी स्टेटमेंट बहुत बड़ा स्टेटमेंट अपने आप में हो जाता है, तो ये वाली न्यूज के ऊपर भी हमारी खबर रहनी चाहिए। यहां पर भी ये वाली बात निकल करके आई है कि भैया सिर्फ 750 बच्चे तो आए ही नहीं। इसके अलावा एक और चीज थी कि भैया आपको पता होगा एनईटी की एग्जाम, जो नेट करके एक एग्जाम होती है, टीचर एंट्रेंस की, जो स्टूडेंट, तो स्टूडेंट के एंट्रेंस की एग्जाम तो ठीक है, टीचर एंट्रेंस की एग्जाम में भी घपला हो गया है। और उस एनईटी की एग्जाम करने के लिए जब कहीं नवादा करके एक जगह पर जांच टीम पहुंची, जो इन्वेस्टिगेशन टीम थी वहां पर पहुंची, तो उनके ऊपर हमला कर दिया। मतलब कितना बड़ा है ये गिरोह जो हमला भी कर रहा है टीम के ऊपर। तो हमें ये चीज के ऊपर भैया मतलब डेफिनेटली इस चीज के ऊपर हमें नजर तो रखनी पड़ेगी, और कुछ बड़ा यहां पर चल रहा है हमारे भविष्य के साथ, तो हमें इन चीजों के लिए इन्वॉल्व तो रहना पड़ेगा। साथ ही साथ पढ़ाई भी करते हुए चलना है, तो पढ़ाई को बेटा बिल्कुल आप बैक एंड पे ना डालें, इस, ठीक है। इसके अलावा ये दूसरे नंबर की न्यूज़ थी, काफी बड़ी न्यूज़ है। इसके अलावा तीसरी चीज, लोग आरोप लगा रहे थे कि nta की जो वेबसाइट है वो हैक्ड है, वहीं से सब कुछ हो जा रहा है। तो यहां पर भैया काफी सारे लोग ऐसे निकल के आए जिन्होंने आरोप लगाया। तो nta ने फिर ट्वीट करा और ट्वीट करके बताया कि भैया NTA website and all its web portals are fully secured, ऐसा नहीं है कि वहां पर हैक्ड है। ये कल ही का ट्वीट है, इसमें बोला भैया any information that they have been compromised, like any information that they have been compromised and hack is wrong, ठीक है भैया। तो यहाँ पर ऐसा कोई बोल रहा है कि अगर वो कॉम्प्रोमाइज हो चुके हैं या फिर उन्होंने उनका पोर्टल से कोई चीज़ हैक हो चुकी तो वो रॉन्ग है। यहाँ पर कुछ लोगों ने इस तरह से मीम वगैरह भी डाल करके nta का मजाक उड़ाया है। आप देख सकते हैं कि भैया फुल सिक्योरिटी, सिर्फ दरवाजा है, अगल बगल से सब खुला पड़ा है मामला, ठीक है। <laughs> तो ऐसे करके इसके ट्वीट के कमेंट सेक्शन में जाकर के लोगों ने बहुत मजाक उड़ाया। इसके अलावा बेटा हमारा एक कोर्स है जिसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ, 5499 का है ये कोर्स। अगर आप ANUP code use करके खरीदते हैं तो आपको बड़ा फायदा होगा। इसके बारे में आखिरी में मैं आपको और सारी चीजें बताऊंगा, लेकिन अभी वीडियो बाकी है, ठीक है, इस चीज के लिए ट्यून इन रहिएगा। अब यहां पर देखिए बेटा, इसके पहले सीबीआई की जो चौथे नंबर की खबर है कि सीबीआई का एक प्रोब ऑर्डर कर दिया गया है। मतलब पहले सीबीआई की मना कर दिया गया था कि सीबीआई की जांच नहीं होगी और सुप्रीम कोर्ट ने तब तक सीबीआई को इजाजत नहीं दी थी, लेकिन अब सीबीआई को बोल दिया है कि NEET यूजी वाले केस में या nta और स्पेशली गुजरात वाले केस के लिए बात की गई है, ठीक है। तो यहां पर यहाँ पर ये जो कमेटी बनी है, इस कमेटी के अंदर ना बहुत बड़े-बड़े लोग हैं। आपको खुद ऐसा लगेगा कि नहीं यार बहुत ट्रस्टेड कमेटी बनी है, एक्चुअल में जो चीज़ लग रही है ना वो काफ़ी अच्छे से यहाँ पर बताई गई है। कमेटी ना काफ़ी ट्रस्टेड कमेटी, आप खुद पढ़ेंगे तो यहाँ इसका नाम काम क्या होगा कमेटी का, कमेटी का काम होगा कि भैया एग्जाम, जो भी एग्जाम की प्रोसेस है उसको कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, मतलब पूरा की पूरा एग्जाम प्रोसेस को इवॉल्व करने के लिए चीज़ें बनी हुई है। इसके बाद डेटा सिक्योरिटी कैसे कर सकते हैं और इसके अलावा भैया कैसे फंक्शनिंग nta का बेटर कर सकते हैं, इसका स्ट्रक्चर कैसे बेटर कर सकते हैं। 7 मेंबर की कमेटी है जिसमें भैया इसरो के जो चीफ हैं के राधाकृष्णन, उन्हें भी यहां पर इस कमेटी के अंदर डाला गया है। तो committee also includes doctor Randeep, professor BJ Rao and other other जो भी लोग हैं यहाँ पर देखिए, ये फॉर्मर डायरेक्टर ऑफ एम्स हैं, सब बड़े लोग हैं जिन्होंने एक अच्छी पोजीशन पे पहले रह करके काम कर चुके हैं, मतलब देश के लिए अच्छी सर्विस दे चुके हैं। यहाँ पर देखें vice chancellor central university of Hyderabad, तो बड़े-बड़े कॉलेजेस हैं भैया यहाँ पर, department of civil engineering IIT Madras, IIT Madras के भी टीचर यहाँ पर हैं। तो बड़ी बात है भैया, यहाँ पर जब टीचर्स ही इन्वॉल्व रहेंगे कि कैसे एग्जाम अच्छी हो और अच्छे इंडिविजुअल्स इन्वॉल्व रहेंगे, तो this is going to be definitely a very good committee. और मेरे हिसाब से तो ये बहुत अच्छा स्टेप है। तो इससे 2024-5 वाले जो बच्चे हैं ना वो सिक्योर होकर पढ़ाई कर सकते हैं कि इतने अच्छे अच्छे लोग हैं जो देश का एजुकेशन सिस्टम काफी समय से संभाल रहे हैं, वो लोग अब इस कमेटी के अंदर हैं। और आप देख सकते हैं भैया dean of student affairs of IIT Delhi, joint secretary of ministry of education from central of government. तो भैया यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के भी लोग इन्वॉल्व हैं, तो काफी अच्छी एक टीम यहाँ पर बनी है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम आगे चलें तो यहां पर कुछ एग्जाम पिछले हफ्ते कैंसिल हुई थी, तो मैं उनके बारे में भी आप लोगों को बता देता हूं कौन-कौन सी एग्जाम कैंसिल हुई है। तो टोटल 3 एग्जाम कैंसिल हुई हैं। एक एग्जाम तो हो चुकी थी, एक बेटा यूजीसी नेट करके एग्जाम होती है, है ना, यूजीसी नेट करके एक एग्जाम होती है। ये नेट एग्जाम किसके लिए होती है? टीचर एंट्रेंस के लिए, जो कॉलेज में टीचर एंट्रेंस होते हैं। तो दो तरह के स्ट्रीम्स होते हैं, एक आर्ट स्ट्रीम्स होते हैं, आर्ट के जो कॉलेज होते हैं उसमें आर्ट और अदर कॉलेजेस होते हैं, और एक साइंस स्ट्रीम के कॉलेजेस होते हैं, तो उसके लिए टीचर एंट्रेंस होती है। तो एक यूजीसी नेट मतलब आर्ट स्ट्रीम और अदर स्ट्रीम के लिए, एक सीएसआरआई नेट होती है, सीएसआईआर नेट, ये भी टीचर एंट्रेंस के लिए, प्रोफेसर के एंट्रेंस के लिए एग्जाम होता है। तो ये वाला एग्जाम तो हो गया था, उसके बाद पूरा दिन पेपर हो गया, शाम को कैंसिल कर दिया कि नहीं नहीं भाई तुम्हारा पेपर कैंसिल है, लेने के बाद पेपर फिर कैंसिल कर दिया, इस वाले को पोस्टपोन कर दिया। इसके अलावा एक आपका सबसे बहुत बड़ा एग्जाम होता है बेटा, काफी खतरनाक एग्जाम होता है, इसका नाम है नीट पीजी। ये तीनों के तीनों एग्जाम कौन करवाता था? nta करवाता था। अब ये तीनों के तीनों एग्जाम को कैंसिल कर दिया है, इसको तो पूरा होने के बाद कैंसिल कर दिया है और इसकी कोई डेट नहीं दी, और इन दोनों एग्जाम को भी पोस्टपोन कर दिया, इसकी भी कोई डेट नहीं दी। मतलब nta के अंदर कुछ खतरनाक बड़ा चल रहा है। ये बात के लिए हम डेफिनेटली इस चीज के ऊपर हम नजर बनाए, मतलब बना करके रखेंगे, क्योंकि हमारा नीट भी कैंसिल हो सकता है अगर इतना बड़ा इन सब चीजों में घपला है। और इसे कैंसिल क्यों कर दिया गया? क्योंकि डार्क वेब पे पेपर मिल गया इसका पेपर, इसका, इसके भैया जो डार्क वेब होती है, टॉर ब्राउजर वगैरह कुछ कुछ होता है, आप ढूंढने में चले जाना नीट का पेपर। तो यहां पर देखिए डार्क वेब के ऊपर इसका पेपर सीधा की सीधा अपलोडेड मिल गया, लोगों को डार्क वेब पे ये पेपर बेचा जा रहा था या फिर वहां पर अपलोडेड था, सरकार को ये चीज मिल गई, ना किसी ने हाई कोर्ट में केस करा ना कुछ और करा, सरकार ने खुद अपने तरफ से ये पेपर को देख करके यहां पर से इस चीज को कैंसिल करा है। क्लियर भैया? ये सभी चीजों के और इनकी कोई आगे वाली डेट भी नहीं दी गई। नीट पीजी तो मल्टीपल बार यहां पर से पोस्टपोन हो चुका है। इसके अलावा एक और चीज थी लास्ट वीक कि हमारे जो सुबोध कुमार सिंह थे, जो nta के जनरल डायरेक्टर थे, इन्हें भैया डायरेक्टर जनरल जो थे इन्हें हटा दिया गया। आपने इन्हें प्रेस कॉन्फ्रेंस में देखा होगा, चाय बिस्किट वाली, फोर्थ फ्लोर वाली, और उन्हें हटा करके अब नए जो हैं उन्हें यहां पर प्रदीप सिंह खरोला करके हैं, खरोला करके, उन्हें अब हमारा डायरेक्टर जनरल बनाया गया है nta के लिए, क्योंकि अब आगे से जो हमारा है, और ये अभी के लिए बेटा कैसे वाले हैं, ये जो डायरेक्टर जनरल हैं ये एडिश-, मतलब एडिशनल है, इन्हें बस चार्ज दिया गया है, परमानेंट नहीं है। हो सकता है थोड़े समय बाद, मतलब अभी के लिए बस ऑपरेशनल है ये, थोड़े समय बाद किसी और को परमानेंट कर सकते हैं या इन्हें ही परमानेंट कर सकते हैं, अभी के लिए फिक्स नहीं, थोड़े फॉर द टाइम बीइंग इन्हें चार्ज दिया गया है। ठीक है बेटा, यहां तक कि ये सारी की सारी अपडेट्स जितनी भी हैं वो मैंने आपको इस वीक की बता दी। ये सारी अपडेट्स आपको आ, कहीं ना कहीं आपके फ्यूचर को इंपैक्ट करेगी। You have to be like realising कि ये सारी की सारी चीजें कैसी है। आपको अपने फ्यूचर का हर चीज पर ना नजर रखनी चाहिए, तभी आपका फ्यूचर बेटर हो सकता है। क्लियर है? इसी के लिए एक और चीज मैं आपको बता देता हूं कि अगर आप अभी कोई कोर्स लेने के लिए सोच रहे हैं कि भैया बेस्ट चीज है कि मुझे एक जगह पर इनरोल करना है, मुझे पढ़ाई करना है और मैं चाहता हूं कि एक समझदार लोग जो मेरे भविष्य के बारे में सोच करके मुझे पढ़ाएं, तो आपके लिए बेस्ट कोर्स हो सकता है बेटा अनअकैडमी का ये वाला कोर्स, क्योंकि एक, एक सबसे पहली बात ये बेस्ट प्राइस पर है, 5499 प्राइस है। मतलब अगर आप देखेंगे तो फिफ्टीन रुपये पर डे पे, इसमें वन मंथ का फ्री एक्सटेंशन है।
एक्सटेंशन का क्या फायदा होगा? देखो बेटा, कभी-कभी क्या होता है, जैसे अब रीनीट हो रही है तो कुछ बच्चों ने प्लान ले रखा है लेकिन उनका प्लान एक्सटेंशन है या कुछ भी चीज़ इस तरह की हो रही है, तो अनअकैडमी उस चीज़ को कवर करके आपको पढ़ा रहा है। और ऐसे इंस्टेंसेस में जिनका Subscription है वो एक्सटेंड, ये जो एक्सटेंशन वाला चीज़ है वो बहुत अच्छे से उन लोगों के काम आ सकती है। तो ये सारी चीज़ों के ऊपर आपको नज़र रखते हुए चलना है। इसके अलावा ये फिफ्टीन रुपी पर डे में आ रहा है, इसके अंदर बेटा बहुत सारे रिकॉर्डेड सेशंस आप लोगों को मिल रहे हैं, अच्छा खासा आपको टेस्ट सीरीज मिल रहा है आज तक। और बेटा ये बैच नहीं है, एक्चुअली इट्स अ पूरा अनअकैडमी के ऐप के अंदर नेटफ्लिक्स टाइप कैसे होता है कि आपने बस एक बार पेमेंट करा, अंदर जो भी है वो आप सब देख सकते हैं। तो अनअकैडमी के ऐप के अंदर जितने सालों का जो भी रिकॉर्डेड है, जितना कंटेंट बना हुआ है, क्वेश्चन बने, वीडियो सॉल्यूशन बने, सब कुछ आपको मिल जाएगा। लेकिन इसके ऊपर सबसे ज्यादा फायदा आप लोगों को तब मिलेगा जब आप ANUP कोड यूज करेंगे। ऐसा करने से क्या होगा? ऐसा करने से आपको मेंटरशिप मिल जाएगी मेरी। मेरी मेंटरशिप से आपका क्या फायदा होगा बेटा? अगर यही कोड आपने यूज करा तो आपके जिंदगी का सबसे सही फैसला होने वाला है, क्योंकि तब आप आएंगे मेरी मेंटरशिप में और वहां आपके केमिस्ट्री के, बायोलॉजी के और सबसे इंपॉर्टेंट फिजिक्स के डाउट क्लियर होंगे। आप देख सकते हैं काफी सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो फिजिक्स के डाउट लेकर के घुमा करते हैं लेकिन उनके डाउट क्लियर नहीं हो पाते। यहां पर बेटा मेरी टीम इंश्योर करती है कि आपका हर डाउट क्लियर हो और कोई भी आपका डाउट वापस ना जाए। आपका हर पर्सनल डाउट भी है, आपका कोई भी इस तरह से मेंटरशिप से रिलेटेड डाउट है, मोटिवेशन नहीं आती तो उसके लिए भी हमारी टीम बहुत अच्छे से सारी चीज़ें मैनेज करते हुए चलेगी। आपको किसी चीज़ में कोई परेशानी नहीं आएगी। ये चीज़ इंश्योर करती है ये ANUP वाले कोड की हमारी मेंटरशिप टीम। और सबसे बड़ी बात, आप सीजेपी का पार्ट बनेंगे और सीजेपी का जो पार्ट बनता है ना बेटा, वो फिर एक फैमिली हो जाता है। ये मेरी फैमिली है पूरी, इन्हें कोई दिक्कत नहीं आती। आप किसी भी मेरे मेंटरशिप वाले बच्चे से पूछ सकते हैं, वो आपको बताएगा कि मेरे द्वारा क्रिएटेड जो बेस्ट चीज़ है वो ये मेंटरशिप ग्रुप है। इसके अंदर आपको स्पेशल शॉर्ट नोट्स मिलेंगे, आपको स्पेशल बेटा यहाँ पर नोट्स मिलेंगे, आपको स्पेशल यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन सॉल्व करने को मिलेंगे क्लास के अलावा। इस मेंटरशिप में बहुत फायदा और तीनों सब्जेक्ट के आपको मिलने वाले हैं। ठीक है भैया, इसके अलावा अगर आप ऐसा कंफ्यूज है कि रीनीट हो गई तो मुझे कॉलेज मिल जाएगा, तो हंड्रेड परसेंट रिफंड मिल जाएगा, कोई चिंता वाली बात नहीं है। आपका अगर रीनीट हो गई और कॉलेज मिल गया तो आपकी जो फीस है, आप 2025 की तैयारी कर रहे हो तो आपकी जो फीस है वो आपको वापस दे दी जाएगी। आप समझे, मतलब अगर आपको ऐसा लग रहा है अभी के मार्क्स पे कॉलेज नहीं मिल रहा पर रीनीट हो गया तो मुझे कॉलेज मिल गया तो, तो कोई बात नहीं बेटा, आप अभी की 2025 की तैयारी करिए, रीनीट होता है, अगर आपको कॉलेज मिल जाता है तो कोई बात नहीं, आपको तुरंत पैसे वापस कर दिए जाएंगे किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज के लिए, पर आपको ये सिर्फ थर्टी जून के पहले वैलिड है ऑफर। इसके अलावा अगर मैं आपसे बोलूँ तो अगर आप इलेवंथ में हैं तो टीम टाइटन, ANUP कोड और बेस्ट मेंटरशिप ग्रुप। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो टीम टाइटन के लिए अगर आप ट्वेल्थ और ड्रॉपर हैं, 2025 टारगेट कर रहे हैं, तो this is again ANUP code में आपको टीम टाइटन पढ़ाने वाली है, मैं सीप मैम एंड आकांक्षा मैम। Got it everyone. आखिरी में अगर आप टेस्ट सीरीज की चिंता कर रहे हैं, आपका रीनीट होने का चांसेस लग रहा है और टेस्ट सीरीज की चिंता कर रहे हैं, तो एक रुपए में आपको टेस्ट सीरीज मिल रही है। Got it everyone. I hope आप सभी को बहुत अच्छे से सारी बातें समझ में आई होगी। Thank you so much guys, I hope this video was really helpful.